नमस्कार, मैं कशिश और स्वागत है आपका मेरे खास कार्यक्रम राजनीतिक गलियारा में। मुद्दा है राजस्थान की सियासत। अगर देखा जाए तो राजस्थान में सबसे बड़ा बवाल यही है कि गहलोत या पायलट। लेकिन अभी तक जितनी भी खबरें सामने आई है तो साफ तौर पे कहा जा रहा है कि अब पायलट के सीएम बनने की संभावनाएं पूरी तरीके से खत्म होती जा रही है। गहलोत यहाँ पर अलग-अलग तरीके के कदम उठाते जा रहे हैं। तो क्या माना जाए कि पिछली बार जो चुनाव जीता गया था वो पायलट के चेहरे पर च-, जीता गया था, तो क्या इस बार गहलोत के चेहरे पर चुनाव जीतना आसान होगा? अगर देखा जाए यहाँ पर तो तीन बार मुख्यमंत्री रह चुके ashok gehlot, उसमें से एक बारी पर पायलट के चेहरे पर चुनाव हुआ, लेकिन दो बारी पर गहलोत के ही चेहरे पर चुनाव हुआ था और कांग्रेस पार्टी ने जीत हासिल की थी। लेकिन सोचने वाली बात है, जब एक बार जीत हासिल हो जाती है तो अगले आने वाले चुनावों में क्यों हार का सामना करना पड़ता है। अब यहाँ पर गहलोत कुछ बड़े बयान देते नजर आए। एक सौ छप्पन सीटों की बात यहाँ पर की जा रही है। कहा जा रहा है कि मैं गॉड गिफ्टेड हूँ। गहलोत ने ये तक कह दिया। उन्होंने कहा कि मेरी जादूगरी हमेशा काम आती है, मुझे किसी के समर्थन की जरूरत नहीं। उन्होंने यहाँ पर हाईकमान और साथ ही साथ पायलट को नजरअंदाज साइडलाइन कर दिया। उन्होंने कहा कि मैं अकेले चुनाव लड़ूंगा और यहाँ पर सरकार को रिपीट भी कराऊंगा। देखा जाए यहाँ पर गहलोत अब साफ तौर पे कहते नजर आए कि जब मैं प्रदेशाध्यक्ष था तो उस समय पर मैंने एक सौ छप्पन सीटें जीती थी, यानी कि देखा जाए उनके नेतृत्व में चुनाव हुआ था, ये बात उन्होंने कही। अब यहाँ पर पायलट के समर्थक कहने लग गए कि अगर ऐसा ही है तो गहलोत को सीएम पद छोड़ देना चाहिए और प्रदेशाध्यक्ष का पद ही संभालना चाहिए, अगर उन्हें लगता है कि वो उस पर ज्यादा अच्छे से नेतृत्व, ज्यादा अच्छे से जिम्मेदारियां निभा सकते हैं। यानी कि अगर देखा जाए तो अभी भी कहीं ना कोई, अ, शायद एक या दो पॉइंट ऐसे बचे हुए हैं, ऐसी संभावनाएं नजर आ रही है कि शायद पायलट को कांग्रेस पार्टी आगे कर सकती है अगर गहलोत इसी बयानों पर लगातार टिके रहते हैं। तो इसी मुद्दे को लेकर हम अपने दो सहयोगियों से यहाँ पर बात करेंगे और जानेंगे कि आखिरकार यहाँ पर अगर देखा जाए क्या गहलोत यहाँ पर सीएम बने रहने चाहिए या फिर कहीं ना कहीं यहाँ पर उन्हें कोई और पद, अ, अपना लेना चाहिए। अ, मेरे साथ अबरार है। अबरार, सीधा सवाल यही रहेगा, साफ तौर पे गहलोत ने कहा कि मैं जब प्रदेशाध्यक्ष था तो उस समय पर एक सौ छप्पन पार सीटें हमने आसानी से जीत ली थी, मेरे नेतृत्व में यहाँ पर लोगों को टिकट बांटी गई और हमने चुनाव जीता। अब पायलट के समर्थक ये कहते नजर आए अगर इतना ही भरोसा है खुद पर तो आप प्रदेशाध्यक्ष का पद ही क्यों नहीं संभालते, क्यों सीएम पद से इस्तीफा नहीं देते? तो, तो उसको लेकर क्या समझा जाए, क्या गहलोत आने वाले समय में कोई ऐसा कदम उठाएंगे या अभी भी सीएम पद की लड़ाई में ही लगे रहेंगे?
देखिए, ashok gehlot ने जितने लंबे समय तक राजस्थान की सियासत को समझा है और लगातार अब कह सकते हैं कि कांग्रेस पार्टी की एक मजबूरी ये है कि ashok gehlot जिस वर्ग से आते हैं उसके वोट बैंक को अगर कांग्रेस पार्टी को हासिल करना है तो जाहिर सी बात है कि उनको मुख्यमंत्री बनाए रखना होगा। जहाँ तक अगर sachin pilot के राजनीतिक बिसात की बात की जाए तो भले ही गुर्जर वोट उनके साथ पूरी तरीके से दिखता है, हमेशा वो उनके समर्थन में नजर आते हैं, लेकिन अब देखिए कि अगर राजस्थान के कुल विधायकों की विधानसभा में जो संख्या है उसके लिहाज से अगर देखा जाए तो ओबीसी वर्ग से लगभग पचास विधायक आते हैं और ऐसे में अगर ashok gehlot को मुख्यमंत्री पद से हटाया जाता है, इस तरीके के कोई बड़े कदम उठाए जाते हैं कांग्रेस पार्टी के द्वारा, तो कहीं ना कहीं ओबीसी वर्ग नाराज़ होगा।
और कांग्रेस पार्टी ये बात बखूबी जानती है कि जितनी बड़ी संख्या में ओबीसी वर्ग इस वक्त कांग्रेस पार्टी के साथ नजर आता है, अगर उनकी नाराज़गी निकल करके सामने आती है तो सत्ता में आने का जो उनका सपना वो बिल्कुल पूरी तरीके से खारिज होता नजर आएगा। और इसी वजह से ashok gehlot के खिलाफ कोई भी बड़ी कार्रवाई करने से कांग्रेस पार्टी कतराती नजर आती है। इस समय की अगर बात की जाए तो कहीं ना कहीं माना जा रहा है कि ashok gehlot ही दूसरे जो अब जो चुनाव होने वाले हैं राजस्थान में विधानसभा के, उस चुनाव में भी उन्हें ही मुख्यमंत्री का चेहरा बनाया जाएगा और फिलहाल sachin pilot को अब भी इंतज़ार करना है।
जी। यहाँ पर एक और जानकारी सामने आई थी जिसके तहत ये कहा जा रहा था कि जब बीजेपी हारी ये 2017 में, तो इसका सबसे बड़ा रीजन ये था कि गुर्जर समाज को यहाँ पर टिकट भी दी गई थी लगभग 10 से 12 लोगों को, लेकिन यहाँ पर तब भी जीत हासिल नहीं हुई। और वहीं पर कांग्रेस पार्टी को दी गई थी, कांग्रेस पार्टी ने दी 10 लोगों को, उसमें से 7 लोगों ने जीत हासिल की। क्यों? क्योंकि पायलट साथ में थे। लेकिन अब यहाँ पर रीजन माना जा रहा है कि जब पायलट को ही आगे नहीं किया जा रहा तो कहीं ना कहीं अगर सरकार गिरती है और सरकार रिपीट नहीं हो पाती कांग्रेस पार्टी की, तो, तो यहाँ पर रीजन गुर्जर समाज बनेगा। तो आपको लगता है कि यहाँ पर पायलट भी गुर्जर समाज को मनाने की कोशिश नहीं करेंगे क्योंकि उनकी उम्मीदें पूरी नहीं हो रही है पार्टी में?
देखिए, इस समाज के द्वारा लगातार राजस्थान में कई बार कांग्रेस पार्टी को अल्टीमेटम दिया गया है, कई विधायकों के द्वारा। अब सोचिए कि विजय बैंसला ने जिस तरीके से बातें कही थी, उन्होंने कहा था यहाँ तक कि bharatjodoyatra को राजस्थान में नहीं घुसने दिया जाएगा, इतनी बड़ी बात कही गई थी। और साथ ही ये भी कहा गया था कि sachin pilot को जब तक मुख्यमंत्री बनाने की घोषणा नहीं हो जाती तब तक वो bharatjodoyatra का समर्थन नहीं करेंगे। लेकिन इस समय अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं गुर्जर समाज नाराज़ ज़रूर है और हो सकता है कि भारतीय जनता पार्टी उस समाज को मनाने के लिए कोई बड़ा कदम उठाए। और इस कड़ी में आपको बताऊं कि देवनारायण कॉरिडोर को लेकर के जो काम किए जा रहे हैं, लगातार ये कहा जा रहा है कि कल जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का दौरा होना है, इस दौरे के बाद माना जा रहा है कि राजस्थान की सियासत में एक बड़ा बदलाव आ सकता है। और ख़ास तौर से देवनारायण कॉरिडोर की बात इसलिए भी की जा रही है क्योंकि उस कॉरिडोर से गुर्जर समाज की काफ़ी ज़्यादा आस्था जुड़ी हुई है और बीजेपी कहीं ना कहीं उसको साधना चाहती है। इसी वजह से लगातार महाकाल कॉरिडोर का जो काम किया गया था मध्य प्रदेश में, ठीक उसी तरीके से अब देवनारायण कॉरिडोर का भी काम राजस्थान में किया जा रहा है और इससे गुर्जर समाज हो सकता है कि भारतीय जनता पार्टी के साथ जाता हुआ नजर आ सकता है। और ये ashok gehlot सरकार के लिए काफ़ी ज़्यादा जो है नुकसानदेह हो सकता है, काफ़ी ज़्यादा परिस्थितियों को बदल सकता है। कल प्रधानमंत्री का दौरा भी होना है राजस्थान का और ये राजस्थान के चुनाव में एक सियासी बिगुल के तौर पर देखा जा रहा है क्योंकि प्रधानमंत्री मोदी के चेहरे पर भी पिछली बार आप कह सकते हैं कि चुनाव लड़ा गया था। हालांकि नतीजे बीजेपी के पक्ष में नजर नहीं आए थे।
जी शुक्रिया अबरार। यहाँ पर कहीं ना कहीं यही बात समझने की कोशिश यहाँ पर की जा रही है कि एक तो पीएम मोदी का यहाँ पर दौरा जो होगा वो कहीं ना कहीं यहाँ पर बीजेपी पार्टी को फायदा कराएगा। दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो जो पोस्टर का रिलीज हुआ है उसमें वसुंधरा राजे की एंट्री एक बार फिर से कराई गई है, तो वो भी कारण माना जा रहा है कि उनके समर्थकों में खुशी की लहर देखने को मिल रही है और उसकी वजह से यहाँ पर पार्टी रिपीट कर सकती है। लेकिन वसुंधरा राजे को आगे किया जाएगा या नहीं, इस पर भी सवाल बना हुआ है। लेकिन अगर देखा जाए यहाँ पर तो और भी जानकारियां लगातार सामने आती हुई नजर आ रही है। इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि साफ तौर पे अगर देखा जाए तो राजस्थान में जीत हासिल करना अभी दोनों ही पार्टी के लिए मुश्किल होता जा रहा है, क्योंकि अगर एक तरफ देखा जाए कांग्रेस पार्टी को तो कांग्रेस पार्टी लगातार अब यहाँ पर किसानों का मुद्दा भी सामने लेकर आ रही है, यहाँ पर बेरोजगारी का मुद्दा भी लेकर सामने आ रही है, जबकि कहीं ना कहीं उनमें उन्हीं की खामियां देखने को मिल रही है। लेकिन उसके बावजूद भी यहाँ पर पार्टी झुकने को यहाँ पर राजी नहीं है। बात शुरू की थी हमने यहाँ पर गहलोत के प्रदेशाध्यक्ष मामले को लेकर कि क्या उन्हें वापस से वही पद संभालना चाहिए, क्योंकि डंके की चोट पर लगातार कहते नजर आए यहाँ पर ashok gehlot की जब मैं वो पद संभालता था तो आसानी से जीत हासिल हुई थी। एक सौ छप्पन का नारा लगातार पार्टी के द्वारा लगाया जा रहा है, तो उसी मुद्दे को लेकर और भी जानकारियां लगातार यहाँ पर सामने आती नजर आ रही है। साफ तौर पे कहा जा रहा है कि ashok gehlot यहाँ पर आसानी से सीएम बन सकते हैं अगर यहाँ पर पायलट एक बार फिर से बगावत करते हुए नजर नहीं आते, क्योंकि इंसान अगर एक बार बगावत करता है तो दूसरी बार भी बगावत करना उसके लिए आसान होता है। और यहाँ पर जिस तरीके से उनके जो समर्थक है वो लगातार यहाँ पर गुस्सा होते नजर आ रहे हैं। ashok gehlot, मल्लिकार्जुन खड़गे हर किसी पर आक्रोश दिखाते नजर आ रहे हैं, लगातार ये कहते नजर आ रहे हैं कि अगर इसी तरीके से चलता रहा तो कहीं ना कहीं पार्टी को बड़ा नुकसान हो सकता है। यानी कि साफ तौर पे देखा जाए तो राजस्थान के चुनाव इस बार अहम है। कांग्रेस पार्टी के पास यहाँ पर दो गढ़ थे, जिसमें सब तीसरा भी उनके पास हो गया हिमाचल, लेकिन चुनाव छत्तीसगढ़ और यहाँ पर अगर देखा जाए तो राजस्थान में है। अब कौन सा गढ़ अपना बचा पाती है या नहीं, ये बड़ा सवाल है। लेकिन आपको क्या लगता है कि गहलोत को यहाँ पर सीएम बने रहना चाहिए या फिर प्रदेशाध्यक्ष का पद संभाल लेना चाहिए? इस पर राय जरूर दें और बाकी ऐसी खबरों के लिए देखते रहिए NEXT9NEWS।